यह है MG Hector next generation 2023। इसे इंडिया में लॉन्च कर दिया गया और ये काफ़ी नए फीचर्स के साथ आती है। अगर बात करें इस गाड़ी के फीचर्स की तो इसके सबसे खास फीचर्स है इसका नेक्स्ट नेक्स्ट लेवल का एडास और डिजिटल की। हालांकि इसमें की भी मिलेंगे मैनुअली, लेकिन अब इसमें जो की मिलेंगे वो आप मोबाइल के ही साथ एक्टिवेट कर सकते हैं, यानी इसके जो भी की गाड़ी के फंक्शन है आप मोबाइल के ही द्वारा अपडेट कर सकते हैं, जैसे लॉक, अनलॉक, लाइट, सनरूफ और भी बहुत सारे फीचर्स को आप इजीली मोबाइल के द्वारा ऑपरेट कर सकते हैं। कंपनी ने इसमें भर भर के फीचर दिए हैं। तो आइए हम लोग जानते हैं इस next generation MG Hector 2023। अब इसके फीचर्स की बात करें तो इसका जो एलईडी आपको ये लाइट दिख रहा है, ये डीआरएल कम हेडलाइट है, मतलब यही जो इंडिकेटर आपको जल रहे हैं यही डीआरएल के भी काम करेंगे। फ्रंट में अगर देखा जाए तो फ्रंट में नई बहुत बड़ी सी एक्राइल शेप में आपको ग्रिल मिलती है, बीच में आपको एमजी का लोगो लोगो जो काफ़ी बेहतर लगता है। हालांकि ये एमजी का नेक्स्ट जनरेशन facelift है, यानी गाड़ी के डायमेंशन में किसी प्रकार के बदलाव नहीं किए गए। जो भी बदलाव किए गए वो गाड़ी के फ्रंट फेसिया, रियर फेसिया और इंटीरियर में काफ़ी बदलाव किए गए, जो नए फीचर लोडेड होने वाले हैं। अगर बात करें इसके फ्रंट लुक में तो फ्रंट लुक एलईडी कम डीआरएल देख सकते हैं। आपको डुअल रेक्टेंगुलर शेप में आपको हेडलाइट मिलेगा, नीचे आपको फॉग लैंप और बीच में आपको एमजी का लोगो, जिसके ठीक नीचे आपको कैमरा की प्लेसमेंट मिलने वाली है। अगर बात करें इसके फ्रंट लुक में तो इसका फ्रंट लुक पहले वाले MG Hector से काफ़ी बेहतर लगता है। एक्राइल शेप में आपको जो ग्रिल है वो काफ़ी बेहतर लगता है। अगर नीचे आते हैं गाड़ी के एयर वेंट्स पे तो आपको यहाँ पे रेडार की प्लेसमेंट देखने वाली मिलती है। अगर बात करें इसके एडास फीचर की तो इसका एडास कैमरा यहाँ पे फ्रंट विंड शील्ड के ऊपर दी हुई, यहाँ पे आप रेडार कैमरा देख सकते हैं, जो गाड़ी को लेन असिस्ट और इमरजेंसी ब्रेकिंग में बहुत ज़्यादा, जो गाड़ी को सेफ ड्राइविंग के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। हालांकि ये जो एडास फीचर है वो पहले वाले एडास से बेहतर है, इसीलिए इस एडास को 2.0 नेक्स्ट लेवल एडास कहा गया है। हालांकि एमजी अपनी गाड़ियों में सिक्योरिटी पर्पस भर भर के देती हैं। अगर बात करें इस गाड़ी के व्हील सेक्शन की तो आपको इसमें 18 इंच के डायमंड कट एलॉय मिलेंगे, जो ऑल व्हील डिस्क होने वाले हैं। अगर बात करें इसके साइड मिरर की तो साइड मिरर आपको एलईडी ब्लिंकर के साथ आएंगे, जिसके ठीक नीचे आपको कैमरा की प्लेसमेंट मिलने वाली है। अगर बात करें इस गाड़ी के सनरूफ की तो इसमें आपको बहुत बड़ी सी पैनोरामिक सनरूफ मिलेगी, जो फ्रंट सीट से लेकर रियर सीट तक फुल्ली ओपन होगी। ये बहुत बड़ी सी सनरूफ आपको बहुत ही बेहतर लुक प्रोवाइड करती है। हालांकि एमजी के लुक और फीचर के मामले में कोई गाड़ी नहीं आती है। अगर बात करें इसके रियर प्रोफाइल की तो रियर प्रोफाइल के टेल लैंप में भी काफ़ी बदलाव किया गया। ये फुल्ली टेल गेट के साथ एलईडी टेल लाइट आती है, जो अलांग विथ बूट आती है, मतलब दाएं से लेके बाएं तक पूरी तरह से ये एलईडी टेल लाइट के साथ लैस है। बीच में आपको एमजी का लोगो, उसके ठीक नीचे कैमरा, यहाँ एडास फीचर के साथ एडास दिखाया गया है। आपको रियर वाइपर, डीफॉगर, आपको शार्क फिन एंटीना काफ़ी मिलेगा। ऊपर high mounted tail stop light मिलेगा जो काफ़ी बेहतर लगता है। रियर लुक काफ़ी बेहतर लगता है पहले वाले Mg hector के लुक से। यहाँ पे एडास की आपकी ब्रांडिंग, हेक्टर का बैजिंग और एमजी का लोगो, उसके ठीक नीचे आपको कैमरा की प्लेसमेंट देखने को मिलती है जो काफ़ी बेहतर लगती है। नीचे आपको सिल्वर क्रोम फिनिश के साथ ब्लैक बम्पर देखने को मिलेगा। करते हैं इसके बूट को ओपन और देखते हैं कितनी स्पेस है। तो इसका जो बूट डोर है वो इलेक्ट्रिकली ओपनड है, ठीक है, जिसके लिए आपको पावर लगाने की जरूरत नहीं। यह हाइड्रोलिक स्टार्ट पे है जो ऑटोमेटिक पूरी तरह से ओपन हो जाता है। यहाँ वन टच रिक्वेस्ट सेंसर के द्वारा इस डोर को पूरी तरह से क्लोज किया जाता है। अगर बात करें इसके बूट स्पेस की, तो अपने सेगमेंट में सबसे ज़्यादा बूट स्पेस आपको मिलने वाला है। इसमें आपको पाँच सौ सत्तासी लीटर का बूट स्पेस मिलने वाला है, जो काफ़ी अपने सेगमेंट के हिसाब से बहुत ही ज़्यादा है। इसमें आपको बहुत ज़्यादा सा लगेज आप रख सकते हैं इसके बूट स्पेस में। अगर बात करें इस गाड़ी के इंटीरियर की, तो इंटीरियर काफ़ी बेहतर ही बनाया गया है। यहाँ पर पावर विंडो के कंट्रोल जो लेदर फिनिश के साथ आने वाले हैं। यहाँ पे इन्फिनिटी के स्पीकर जो काफ़ी बेहतर साउंड प्रोड्यूस करते हैं। इन्फिनिटी का बैजिंग जिसकी वजह से इसकी साउंड क्वालिटी भी काफ़ी बेहतर प्रोड्यूस होती है। ये फुल्ली लोडेड फीचर्स के साथ आती है। अगर बात करें इसकी सीट की, तो इसे six way driver adjustable seat मिलेंगी, जिसमें रिक्लाइन डिक्लाइन की जा सकती है। ये फुल्ली लेदर सीट होने वाली है, जो दोनों फ्रंट सीट क्या होंगी, वेंटिलेटेड होंगी। अगर बात करें इसके फ्रंट डैशबोर्ड की, तो इसका फ्रंट डैशबोर्ड काफ़ी बेहतरीन बनाया गया है। यहाँ पे आपको लाइट लाइट से कंट्रोल, यहाँ पे एसी वेंट, और इसका जो हैंडल बार है ये टिल्ट एंड टेलीस्कोपिक एडजस्टेबल है। अगर बात करें इसके साइड में, तो साइड में आपको यहाँ पे टेलीफोनिक कंट्रोल और यहाँ पे क्या है क्रूज कंट्रोल टोटली आपको हैंडल बार में ही दिए गए हैं। ये इसका मीटर कंट्रोल, जिसमें आपको ओडोमीटर, टैकोमीटर, ट्रिप, ये सारे डिजिटल ओडोमीटर में आपको दिखाई देंगे, जो काफ़ी बेहतर लुक प्रोवाइड कराता है इस स्पीडोमीटर को। अगर बात करें इसके सबसे बेहतरीन फीचर की, तो इसका सबसे बेहतर लुक प्रोवाइड कराता है इसका टच इंफोटेनमेंट सिस्टम, जो अब चौदह इंच का आता है। इतना बड़ा टच इंफोटेनमेंट हालांकि किसी कंपनी के द्वारा प्रोवाइड नहीं किया जाता है। इसी टच इंफोटेनमेंट से आप गाड़ी के सारे कंट्रोल को ईजिली कर सकते हैं। 60 degree camera ADAS autonomous level two के साथ। अगर बात करें इस गाड़ी के ट्रांसमिशन सिस्टम की, तो ये ऑटोमेटिक मैनुअल दोनों के साथ आएगा। हालांकि हमारे पास जो है इसमें ये ऑटोमेटिक वेरिएंट है।
अगर बात करें इसके सनरूफ की तो इसमें बहुत सी बड़ी सी पैनोरामिक सनरूफ मिलेगी, जिसके कंट्रोल आप टच इंफोटेनमेंट डिस्प्ले में देख सकते हैं। यानी कि जब भी आप इस सनरूफ को ओपन करेंगे तो कितना परसेंट आपका सनरूफ ओपन हुआ है, ये आपके टच इंफोटेनमेंट डिस्प्ले में परसेंट के हिसाब से दिखाई देगा। आप 10 परसेंट ओपन करेंगे तो आपको लिखेगा 10 परसेंट इंफोटेन, दस परसेंट सनरूफ ओपन, बीस परसेंट, तीस परसेंट, मतलब जितने परसेंट में आप ओपन करेंगे उतने परसेंट ये आपको डिस्प्ले में दिखाई देगा। अगर बात करें इसके रियर सीट की, तो रियर सीट आपको लेदर फिनिश के साथ आएगा, जिसमें आपको तीनों सीट में आपको हेडरेस्ट मिलेंगे। अगर बात करें रियर पैसेंजर के कंफर्ट और कन्वीनियंस के लिए, तो यहाँ पे उनके लिए रियर एसी, जिसके साथ साथ आपको 12 वोल्ट की यूएसबी पोर्ट दिया गया है, जिसके जरिए आप अपना मोबाइल, लैपटॉप इन सबको चार्ज कर सकते हैं। ये है रियर पैसेंजर के लिए कंफर्ट और कन्वीनियंस के बेहतरीन फीचर्स। अगर बात करें इस नए facelift MG Hector के नए फीचर्स की, तो इसमें आपको 360 डिग्री कैमरा, 14 इंच का बहुत बड़ा touch infotainment display, ADAS 2.0 autonomous feature के साथ, lane parking assist, automatic turn indicator, ventilated leather seat, automatic dual climate control, all leather seat, ये कुछ नए एडिशनल फीचर हैं। हालांकि नए डिजाइन, नए लुक और नए फीचर्स के होने के साथ ही इस गाड़ी के दाम बढ़ जाएंगे। लगभग 1 लाख तक इस गाड़ी के दाम बढ़ जाएंगे, जो टॉप मॉडल में ही आपको इस ये नए फीचर देखने को मिलेंगे। हालांकि जो पुराने फीचर हैं वो आपको सभी वेरिएंट में मिलेंगे, जैसे आपको power steering, power window, ABS, EBD, traction control, rear front AC, stability control, all disc, ये आपको पुराने वाले ही फीचर आपको सभी वेरिएंट में मिलेंगे। आइए अब हम लोग बात कर लेते हैं इस गाड़ी के इंजन्स, डायमेंशंस, इसकी कंपटीटर गाड़ियां, इसके माइलेज और इसके लॉन्चिंग डेट और इसके एक्सेप्टेंस प्राइस के बारे में। तो सबसे पहले हम लोग इसके डायमेंशंस की बात करते हैं। तो इसके डायमेंशन में किसी भी प्रकार का बदलाव नहीं किया गया। इसमें पहले वाला ही डायमेंशन मिलेगा, जो छियालीस सौ पचपन एम एम लंबाई की, अट्ठारह सौ पैंतीस एम एम चौड़ाई की और सत्रह सौ साठ एम एम हाइट की ये गाड़ी होने वाली है। अगर बात करें इसके इंजन की, तो इसमें पहले वाला ही 2.0 लीटर डीजल और पेट्रोल इंजन आएगा, जो एक सौ सड़सठ एच पी की पावर जनरेट करेगा सैंतीस सौ पचास आर पी एम पे और 350 न्यूटन मीटर टॉर्क जनरेट करेगा 1750 से लेकर 2500 आर पी एम पे। अगर बात करें इस गाड़ी की ग्राउंड क्लियरेंस की, तो इसमें अपने सेगमेंट का एक सौ बानवे एम एम का ग्राउंड क्लियरेंस मिलने वाला है। अगर बात करें इस गाड़ी के माइलेज की, तो इसमें आपको लेके 12 से लेके 14 किलोमीटर प्रति लीटर का माइलेज मिलने वाला है। अगर बात करें इस गाड़ी की कीमत की, तो नए एडिशनल फीचर होने की वजह से इस गाड़ी के दाम लगभग 1 लाख बढ़ जाएंगे। हालांकि अगर बात करें इसके एक्स शोरूम कीमत की, तो ये चौदह लाख तिहत्तर हज़ार से शुरू होते हुए बीस लाख छियासठ हज़ार तक जाएगी। लेकिन अगर इसके एडिशनल फीचर को जोड़ लिया जाए तो ये गाड़ी लगभग 1 लाख बढ़ जाएगी। लगभग ये बाईस साढ़े बाईस लाख तक इस गाड़ी की कीमत जा सकती है।
अगर बात करें इस गाड़ी की कंपटीटर गाड़ियों की, तो इतने फीचर लोडेड होने के बाद इस गाड़ी का डायरेक्ट कंपटीशन किसी भी गाड़ी से नहीं किया जा सकता, क्योंकि ये फुल्ली लोडेड, फुल्ली अपडेटेड और नए फीचर के साथ ये नेक्स्ट जनरेशन mg hector है। लेकिन फिर भी अगर इसका कंपटीशन देखा जाए तो इस प्राइस सेगमेंट के हिसाब से इसका कंपटीशन होता है फॉक्सवैगन टाइगुन से, ह्युंडई ट्यूसॉन से, एमजी टाटा की हैरियर और सफारी से और जीप की कैंपस से। इन गाड़ियों से इसका कंपटीशन होने वाला है। अगर बात करें इसके लॉन्चिंग डेट की, तो इसी माह जनवरी 2023 में ये एमजी के सभी शोरूम पे अवेलेबल हो जाएंगी। ये थी जानकारी नेक्स्ट जनरेशन mg hector 2023 के बारे में। अगर गाड़ी से जुड़ी जानकारी आपको अच्छी लगती है तो हमारे चैनल inspire moto india को सब्सक्राइब करें और कमेंट बॉक्स में आप हमें ये बताएं ये नेक्स्ट जनरेशन mg hector का नया लुक आपको कैसा लगा। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.